हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में बताऊंगा किस तरीके से आप snapchat account kaise banaye, how to create snapchat account 2024। Snapchat account को बनाने के लिए आपको सबसे पहले गूगल प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च करना है Snapchat. देन आपको Snapchat की official application को इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल कर देने के बाद आपके सामने ओपन वाला ऑप्शन आ जाएगा, तो आपको ओपन पे क्लिक करना है। जैसे आप ओपन पे क्लिक करोगे कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। Snapchat account को बनाने के लिए आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है साइन अप, तो आपको साइन अप पे क्लिक करना है। जिसे आप साइन अप पे क्लिक करोगे एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। Sign is contact, allow Snapchat to access your contact, allow deny. तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है अलाउ। अगर आप अलाउ पे क्लिक कर दोगे तो आपके फ्रेंड के पास नोटिफिकेशन चला जाएगा कि आपने Snapchat पे न्यू आईडी क्रिएट किया है। अगर आप चाहें तो यहाँ से डिनाई भी कर सकते हो। तो अभी मैं फिलहाल अलाउ पे क्लिक कर देता हूँ। तो इसे आप अलाउ पे क्लिक करोगे एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको फाइव स्टेप कंप्लीट करना है, तभी आपका Snapchat account क्रिएट हो जाएगा। तो सबसे पहला स्टेप है व्हाट्स योर नेम। तो यहाँ पे आपको अपना नेम एंटर करना है, जिस भी नाम से आप Snapchat पे account क्रिएट करना चाहते हो। तो मैं अपना first and last name enter कर लेता हूँ। नेम को एंटर कर देने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है कंटिन्यू, तो आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। इसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करोगे एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे हमारा सेकेंड स्टेप आ गया है, स्टेप टू ऑफ फाइव। तो सेकेंड स्टेप होता है यहाँ पे आपको अपना डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट कर लेना है। तो सिलेक्ट करने के लिए आपको यहाँ पे मंथ, डेट और ईयर सिलेक्ट कर लेना है। जिसकी मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ नवंबर। यहाँ पे आप अपना कोई भी डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट कर सकते हो, ये ज़रूरी नहीं है कि आपको रियल वाला एंटर करना है। तो मैं यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ सेट कर देता हूँ। डेट ऑफ बर्थ सेट कर देने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है कंटिन्यू, तो आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। इसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करोगे कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। क्रिएट अकाउंट स्टेप थ्री ऑफ फाइव, ये हमारा थर्ड स्टेप है। तो थर्ड स्टेप होता है आपको यूज़र नेम सिलेक्ट करना है, जिस भी यूज़र नेम से आप Snapchat पे आईडी बनाना चाहते हो। तो यहाँ पे आपको एक यूज़र नेम शो करेगा, जैसे कि मेरे यहाँ पे शो कर रहा है Jawad A two nine zero six. तो अगर आप चाहें तो यहाँ से चेंज कर सकते हो अपना यूज़र नेम। तो चेंज करने के लिए यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है चेंज माई यूज़र नेम, तो आपको चेंज माई यूज़र नेम पे क्लिक करना है। इसे आप चेंज माई यूज़र नेम पे क्लिक करोगे एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ से आप अपना यूज़र नेम चेंज कर सकते हो अगर आपको पसंद नहीं आता है तो। तो चेंज करने के लिए आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे एडिट वाला ऑप्शन आ जाएगा, जैसे कि मैं यहाँ पे देता हूँ जवाद खान दे देता हूँ। तो यहाँ पे ये बताएगा Jawad Khan is already taken. तो आपका ऑलरेडी टेकन अगर आप यहाँ पे शो करेगा तो आपको क्या करना है, तो आपको यहाँ पे एक और यूज़र नेम ट्राई करना है, डिफरेंट डिफरेंट ट्राई करके देख लेना है। जैसे कि मैं यहाँ पे थोड़ा सा नंबर एंटर कर लेता हूँ फोर फाइव, तो ये फिर भी बता रहा है ऑलरेडी टेकन, तो किसी कोई और यूज़ कर रहा है मेरा यूज़र नेम। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा और नंबर ऐड कर देता हूँ। नंबर को ऐड कर देने के बाद यहाँ पे आपको बता देगा user name is available, green tick आ जाएगा तो समझ जाइएगा कि आपका यूज़र नेम सेट हो चुका है। देन आपके सामने एक ऑप्शन देखने मिल जाता है कंटिन्यू, तो आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। इसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करोगे एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमारा फोर स्टेप आ गया है, स्टेप फोर ऑफ फाइव। तो फोर्थ स्टेप होता है आपको यहाँ पे password एंटर करना है, जिस भी password से आप snapchat account को लॉगिन करना चाहते हो। तो मैं यहाँ पे password एंटर कर लेता हूँ। password एंटर कर देने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है कंटिन्यू, तो आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। इसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करोगे पेज लोड होगा, आपको थोड़ा सा वेट करना है। देन आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा क्रिएट अकाउंट स्टेप फाइव ऑफ फाइव। तो यहाँ पे आपको कंट्री वाला ऑप्शन मिल जाता है, तो यहाँ से आप कंट्री चेंज कर सकते हो। जैसे कि मेरे यहाँ पे इंडिया शो कर रहा है, अगर आप चाहें तो यहाँ से चेंज कर सकते हो। चेंज करने के लिए आपको इस पर क्लिक करना है कंट्री पे, तो यहाँ पे आपको बहुत सारा कंट्री आ जाएगा। तो आप जिस भी कंट्री पे रहते हो उसको सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ पे इंडिया पे रहता हूँ, मैं इंडिया सिलेक्ट कर लेता हूँ। अगर आप पाकिस्तान पे रहते हो, बांग्लादेश पे रहते हो तो बांग्लादेश सर्च करना है। तो मैं इंडिया सर्च कर लिया हूँ, सिलेक्ट कर दिया हूँ। देन आपके सामने फ़ोन नंबर वाला ऑप्शन आ जाता है। तो अगर आप चाहें तो अपना snapchat account को फ़ोन नंबर से क्रिएट कर सकते हो। तो फ़ोन नंबर से क्रिएट करने के लिए आपको यहाँ पे अपना फ़ोन नंबर एंटर कर लेना है। मेरा यहाँ पे ऑलरेडी एंटर हो गया है। mobile नंबर को एंटर कर देने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा फिनिश, तो आपको फिनिश पे क्लिक करना है। तो इसे आप फिनिश पे क्लिक करोगे आपके mobile नंबर पे sms आएगा, वेरिफिकेशन कोड आएगा, तो आपको एंटर कर लेना है। लेकिन most of the cases SMS code नहीं आता है, वेरिफिकेशन कोड नहीं आता है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको अपना snapchat account को जीमेल से क्रिएट कर लेना है। जीमेल से क्रिएट करने के लिए यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है यूज़ ईमेल इंस्टेड, तो आपको यूज़ ईमेल इंस्टेड पर क्लिक करना है। इसे आप यूज़ ईमेल इंस्टेड पर क्लिक करोगे यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाएगा ईमेल का, तो यहाँ पे आपको अपना जीमेल आईडी को एंटर कर लेना है, जिस भी जीमेल से snapchat account को क्रिएट करना चाहते हो। तो यहाँ पे मैं अपना email id को एंटर कर लेता हूँ। जीमेल को एंटर कर देने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है कंटिन्यू, तो आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। जिसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करोगे पेज लोड होगा, आपको थोड़ा सा वेट करना है। देन आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, ऐड फ्रेंड्स, ऐड फाइव फ्रेंड। तो ये बोल रहा है कि आपको कोई पांच फ्रेंड को ऐड करना है, ठीक है। यहाँ पे आपको सभी फ्रेंड यहाँ पे शो कर जाएगा, तो आप जिसको चाहे उसको ऐड कर सकते हो। चलिए मैं यहाँ पे कुछ फ्रेंड को ऐड कर लेता हूँ। फ्रेंड्स को ऐड कर देने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है ऐड टेन फ्रेंड्स, तो आपको टेन फ्रेंड पे क्लिक करना है, या फिर जितना भी आपने सिलेक्ट किया होगा उस पर क्लिक करना है ऐड टेन फ्रेंड। तो इसे आप टेन फ्रेंड पे क्लिक करोगे कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, क्रिएट योर बिट इमोजी। तो यहाँ से आप इमोजी क्रिएट कर सकते हो, नहीं तो आप स्किप कर सकते हो। तो स्किप करने के लिए यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है स्किप, तो आपको स्किप पे क्लिक करना है। तो इसे आप स्किप पे क्लिक करोगे यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाएगा allow Snapchat to access your camera and local storage to take photos and videos, detect screenshot more. तो आपको टर्न ऑन पे क्लिक करना है। इसे आप टर्न ऑन पे क्लिक करोगे यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाएगा allow Snapchat to access your photos and medias on your device, तो आपको अलाउ पे क्लिक करना है। देन आपके सामने ऑप्शन आएगा allow Snapchat to take picture and record videos while using the app only this time deny, तो आपको वाइल यूजिंग द ऐप पे क्लिक करना है। देन आपके सामने ऑप्शन आएगा allow Snapchat to record audio while using the app only this time deny, तो आपको वाइल यूजिंग द ऐप पे क्लिक करना है।
सो फ्रेंड्स देख सकते हो हमारा जो Snapchat account क्रिएट हो चुका है। सो फ्रेंड इसी तरीके से आप Snapchat का आईडी को बना सकते हो 2024 में। देन आपको प्रोफाइल चेक कर लेना है। प्रोफाइल को चेक करने के लिए आपको टॉप पे प्रोफाइल वाला आइकन देखने को मिल जाता है, आपको प्रोफाइल पे क्लिक करना है। इसे आप प्रोफाइल पे क्लिक करोगे, यहाँ पे लोग देखते हो हमारा Snapchat आईडी क्रिएट हो चुका है। सो फ्रेंड इसी तरीके से आप Snapchat account को 2024 में बना सकते हो, क्रिएट कर सकते हो। सो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ को लाइक कीजिएगा, चैनल पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।